परिचय। छात्रों, आज हम haloalkane तथा haloarene के बारे में सीखेंगे। श्रीमान, haloalkane क्या है? haloalkane एक रासायनिक यौगिक है जिसमें एल्केन के एक या अधिक हाइड्रोजन परमाणु हैलोजन परमाणुओं से प्रतिस्थापित होते हैं। और हैलोजन क्या है श्रीमान? हैलोजन अभिक्रियाशील अधातु हैं जिसके सात कर्षक इलेक्ट्रॉन हैं। इसलिए क्या कोई भी मुझे बता सकता है कि haloarene क्या है? हाँ श्रीमान, haloarene अणु हैं जिसमें हैलोजन अणु कार्बन अणुओं के साथ आबंधित रहते हैं, जो एक एरिल वलय का हिस्सा है। बहुत अच्छे रोहित। इस पाठ में हम haloalkane तथा haloarene के बारे में और अधिक सीखेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। haloalkane तथा haloarene को वर्गीकृत करना, एल्किल हैलाइड और एरिल हैलाइड की नाम पद्धति पर चर्चा करना, CX आबंध की प्रकृति की जानकारी, haloalkane तथा haloarene बनाने की विभिन्न विधियों के बारे में वर्णन करना, एल्किल हैलाइड और एरिल हैलाइड के भौतिक गुणधर्मों का वर्णन करना। वर्गीकरण। haloalkane अथवा एल्किल हैलाइड वे यौगिक हैं जिसका सामान्य सूत्र RX है, जहां R एक एल्किल अथवा प्रतिस्थापित समूह है और X halogen F Cl Br I समूह है। haloarene अथवा एरिल हैलाइड वे यौगिक हैं जिनमें हैलोजन सीधे एरोमेटिक वलय से जुड़ा रहता है। उनका सामान्य सूत्र ARX है, जहां AR फेनाइल अथवा प्रतिस्थापित फेनाइल है। haloalkane तथा haloarene को हैलोजन परमाणुओं की संख्या के अनुसार वर्गीकृत किया जा सकता है। इनको मोनो, डाई अथवा पॉलीहैलोजन यौगिकों में वर्गीकृत किया जा सकता है। पॉलीहैलोजन यौगिकों में ट्राई, टेट्रा आदि शामिल हैं।
वर्गीकरण। कार्बन परमाणुओं के संकरण के आधार पर मोनोहेलो यौगिकों का वर्गीकरण जैसा कि नीचे दिया गया है, किया जा सकता है। हैलोजन यौगिक जिसमें हैलोजन sp3 संकरित कार्बन आबंधित रहता है। एल्किल हैलाइड अथवा haloalkane RX। इनका सामान्य सूत्र CnH2n जमा एक X है। इन्हें हैलोजन परमाणु के प्राथमिक, द्वितीयक अथवा तृतीयक कार्बन अणु से आबंधन के आधार पर पुनः प्राथमिक, द्वितीयक अथवा तृतीयक में वर्गीकृत किया गया है। एलिलिक हैलाइड। ये वे यौगिक होते हैं जिनमें हैलोजन परमाणु कार्बन कार्बन द्विक आबंध C बराबर C के समीपवर्ती sp3 संकरित कार्बन परमाणु से आबंधित रहता है। बेंजिलिक हैलाइड। इन यौगिकों में हैलोजन परमाणु एरोमेटिक वलय से जुड़े sp3 संकरित कार्बन परमाणु से आबंधित रहता है, यानी कि एक बेंजिलिक कार्बन के साथ। वर्गीकरण। हैलोजन यौगिक जिसमें हैलोजन sp2 संकरित कार्बन वाइनिलिक कार्बन के साथ आबंधित होता है। वाइनिलिक हैलाइड। इन हैलाइडों में हैलोजन परमाणु कार्बन कार्बन द्विकाबंध C बराबर C के sp2 संकरित कार्बन परमाणु से जुड़ा रहता है, यानी एक वाइनिलिक कार्बन के साथ। एरिल हैलाइड। इन हैलाइडों में हैलोजन परमाणु एरोमेटिक वलय के कार्बन परमाणु से सीधे आबंधित रहता है। उदाहरण, हैलोबेंजीन। नाम पद्धति। एल्किल हैलाइडों के सामान्य नाम की व्युत्पत्ति के लिए एल्किल समूह का नाम लिखने के पश्चात हैलाइड का नाम लिखा जाता है। नामकरण की IUPAC पद्धति में एलिलिक हैलाइड का नामकरण हैलोजन प्रतिस्थापित हाइड्रोकार्बन के रूप में किया जाता है। haloarene को IUPAC में एरिल हैलाइड कहा जाता है। सामान्य अथवा ट्राइवियल पद्धति में भी यही कहा जाता है। डाई हैलोजन यौगिकों के लिए सामान्य अथवा ट्राइवियल पद्धति में O dash, M dash, P dash का प्रयोग उपसर्ग के रूप में किया जाता है, लेकिन IUPAC पद्धति में एक दो, एक तीन, एक चार संख्याओं का उपयोग किया जाता है। नाम पद्धति।
डाईहेलो यौगिक जिनमें एक ही प्रकार के हैलोजन परमाणु होते हैं, इनको जेमिनल हैलाइड तथा विसिनल हैलाइड में वर्गीकृत किया जाता है। जब दो समान हैलोजन परमाणु समान कार्बन से जोड़े जाते हैं, तब उनको जेमिनल डाईहैलाइड कहते हैं। सामान्य नामकरण पद्धति में एल्किलीडीन हैलाइड के रूप में नामित किया जाता है और आईयूपीएसी नाम पद्धति में उनको डाईहेलोएल्केन के रूप में नामित किया जाता है। जब दो हैलोजन परमाणु नजदीकी कार्बन परमाणुओं से जुड़े होते हैं तो उनको विसिनल डाईहैलाइड नामित किया जाता है। उनको सामान्य नामकरण पद्धति में एल्केलीन डाईहैलाइड के रूप में नामित किया जाता है और उनको आईयूपीएसी पद्धति में डाईहेलोएल्केन नामित किया जाता है। सीएक्स आबंध की प्रकृति। हैलोजन परमाणु कार्बन परमाणु की तुलना में अधिक विद्युत ऋणात्मक होता है, अतः एल्किल हैलाइड का कार्बन हैलोजन आबंध ध्रुवित हो जाता है। इससे कार्बन परमाणु पर आंशिक धनावेश तथा हैलोजन परमाणु पर आंशिक ऋणावेश आ जाता है। क्योंकि हैलोजन परमाणु का आकार बढ़ता जाता है, अतः समूह में नीचे की ओर फ्लोरीन से आयोडीन तक हैलोजन आबंध की लंबाई CF से CI तक बढ़ती जाती है। बनाने की विधियाँ। एल्कोहल से, जैसा कि रासायनिक अभिक्रियाओं में दिखाया गया है, एल्किल हैलाइड एल्कोहल से बनाए जा सकते हैं। एल्किल हैलाइड को उत्पादित करने की विभिन्न विधियाँ हैं। थायोनिल क्लोराइड के उपयोग की बहुत आसान विधि है, क्योंकि दूसरे उत्पाद SO2 और हाइड्रोक्लोरिक एसिड गैसें हैं और आसवन के क्रम में शुद्ध एल्किल क्लोराइड को छोड़ते हुए ये आसानी से निकल जाती हैं। बनाने की विधियाँ। हाइड्रोकार्बन से मुक्त मूलक हैलोजनन द्वारा। पराबैंगनी प्रकाश अथवा ताप की उपस्थिति में हैलोजन के एक एल्केन के साथ अभिक्रिया एल्किल हैलाइड अथवा हेलो एल्केन को बनाने का काम करती है। इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन द्वारा। एरिल हैलाइड को लुईस अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में, जैसे कि आयरन अथवा आयरन तीन, एरीन के हैलोजन इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन द्वारा बनाया जा सकता है।
बनाने की विधियाँ। सैंडमायर अभिक्रिया। जब जलीय खनिज अमल में घुली एरोमेटिक एमीन को सोडियम नाइट्रेट के साथ अभिकृत किया जाता है, तब डाइजोनियम लवण बनते हैं। सैंडमायर अभिक्रिया द्वारा बने घोल को क्यूपरस क्लोराइड अथवा क्यूपरस ब्रोमाइड से मिश्रित किया जाता है, तब वो डाइजोनियम समूह को Cl अथवा Br द्वारा प्रतिस्थापित करता है। यदि हम डाइजोनियम समूह को क्यूपरस हैलाइड की बजाय आयोडीन द्वारा प्रतिस्थापित करें, तब हमें पोटेशियम आयोडाइड का उपयोग करते हैं। बनाने की विधियाँ। एल्कीनों से हाइड्रोजन हैलाइड के संयोजन द्वारा। हाइड्रोजन हैलाइड से अभिक्रिया करने पर एल्कीन संगत एल्किल हैलाइड में परिवर्तित हो जाते हैं। हैलोजन संयोजन। CCl4 में घुली ब्रोमीन के एल्कीन में डालने से परिणाम स्वरूप सन्निधि यानी विस डाइब्रोमाइड प्राप्त होता है। बनाने की विधियाँ। हेलोजन विनिमय। एल्किल क्लोराइड ब्रोमाइड को शुष्क एसीटोन की उपस्थिति में अभिक्रिया कराने से एल्किल आयोडाइडों को बनाया जा सकता है। इस अभिक्रिया को फिंकलेस्टाइन अभिक्रिया भी कहा जाता है। एल्किल फ्लोराइड को स्वार्ट्स अभिक्रिया द्वारा बनाया जा सकता है, जिसमें एल्किल क्लोराइड ब्रोमाइड को धातु फ्लोराइड की उपस्थिति में गर्म किया जाता है। भौतिक गुणधर्म। शुद्ध अवस्था में एल्किल हैलाइड रंगहीन होते हैं, परंतु ब्रोमाइड तथा विशेषकर आयोडाइड प्रकाश के संपर्क में आने पर रंगीन हो जाते हैं। गलनांक एवं क्वथनांक। ध्रुवीय प्रकृति और संगत कार्बनिक हैलोजन यौगिकों के हाइड्रोकार्बन की तुलना में उच्च आणविक द्रव्यमान के कारण कार्बनिक हैलोजन यौगिकों में अंतरा आणविक आकर्षण बल द्विध्रुव द्विध्रुव तथा वांडरवाल्स प्रबल होते हैं, जिसके कारण क्लोराइडों, ब्रोमाइडों तथा आयोडाइडों के क्वथनांक समतुल्य द्रव्यमान वाले हाइड्रोकार्बनों के क्वथनांकों की अपेक्षा अधिक होते हैं। एल्किल समूह के लिए जैसे आर, एल्किल हैलाइडों के क्वथनांक के घटने का क्रम इस प्रकार है। आर आई का उच्चतम क्वथनांक होता है। आरबीआर, आरसीएल और आरएफ का क्वथनांक क्रमशः घटता जाता है।
गलनांक एवं क्वथनांक। समावयवी एल्किल हैलाइडों के लिए गलनांक शाखन के साथ घटता है। ये इसलिए है क्योंकि पृष्ठ क्षेत्र को शाखन श्रृंखला घटाती है और परिणामतः अंतरा अणुक आकर्षण बलों को भी घटाती है। समावयवी डाईहेलोबेंजीन के क्वथनांक लगभग समान होते हैं। समावयवी डाईहेलोबेंजीन का गलनांक पूरी तरह भिन्न है। पैरा समावयवी का गलनांक मोटे तौर पर ऑर्थो तथा मेटा समावयवी की तुलना में 70 से 100 डिग्री उच्चतर रहता है। पैरा समावयवी का उच्च गलनांक समित संरचना के कारण है, जो इसको क्रिस्टल लैटिस यानी जालक के लिए अच्छी तरह फिट बनाता है। घनत्व। एल्किल क्लोराइड सामान्यतः पानी से हल्के होते हैं, जबकि ब्रोमाइड और आयोडाइड भारी होते हैं। उनके घनत्व आर आई बड़ा है, आर बी आर बड़ा है आर सी एल से, जो क्रम में है। फिर भी पॉलीक्लोराइड पानी से भारी होता है। घुलनशीलता। हेलोजन एल्केन पानी में अल्प विलय है। हेलोजन एल्केन को पानी में घोलने के लिए हेलो एल्केन अणुओं और पानी अणुओं के बीच आबंध को तोड़ने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जब haloalkane अणुओं और पानी अणुओं के बीच आबंध बनते हैं, तब बहुत कम ऊर्जा मुक्त होती है, जिसके कारण से haloalkane पानी में अल्प विलय होते हैं। haloalkane कार्बनिक विलायकों में घुलनशील होते हैं, जैसे कि ईथर अल्कोहल और बेंजीन, क्योंकि इनमें मुक्त हुई तथा आवश्यक ऊर्जा बराबर होती है। क्या आप जानते हैं? haloalkane का प्रयोग लौ धीमा करने, अग्निशामक यंत्रों, रेफ्रिजरेटर्स, प्रणोदकों, विलायकों और दवाइयों में किया जाता है। बहुत से हेलोकार्बन घातक प्रदूषण कारक और विषाक्त होते हैं। उदाहरण, क्लोरोफ्लोरोकार्बन सारे अंटार्कटिका में ओजोन परत के अवक्षय में अग्रणी हैं। सारांश।
आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। haloalkane वे यौगिक हैं जिनका प्रतीक RX है, जहाँ R एक एल्किल अथवा प्रतिस्थापित एल्किल समूह है और X halogen FCl BrI है। haloalkane वे यौगिक हैं जिनमें हेलोजन सीधे एक एरोमेटिक वलय के साथ लगा रहता है। सामान्य नाम पद्धति में एल्किल हैलाइड को हेलोजन से लगे एल्किल समूह के नाम और हैलाइड का नाम जोड़कर नामांकित करते हैं। IUPAC नाम पद्धति की पद्धति में एल्किल हैलाइड को हेलोजन प्रतिस्थापित हाइड्रोकार्बन के रूप में नामित किया जाता है। एल्किल हैलाइड को एल्कोहल, हाइड्रोकार्बन और हेलोजन विनिमय द्वारा बनाया जा सकता है। क्लोराइड, ब्रोमाइड और आयोडाइडों का क्वथनांक लगभग समान आणविक द्रव्यमान के हाइड्रोकार्बन से उच्च होता है। समावयवी डाईहेलोबेंजीन के क्वथनांक लगभग समान होते हैं। समावयवी डाईहेलोबेंजीन के गलनांक सर्व प्रकार से भिन्न होते हैं। हेलोजन एल्केन पानी में अल्प विलय होते हैं।